नमस्कर दोस्तों, अनुपमा के आज के एपसोड में आप ये देखेंगे कि आनुज वापस होटल पहुंच जाता है आतिया पूछती है कि आप इतने दिर कहाँ पे थे, आनुज बोलता है कि मैं मंदिर गया था आतिया बोलती है कि इतने राग को कौन सा मंदिर फिर आतिया बोलती है कि मुझे ये सब फंक्शन अटन करना अच्छा लगता है लेकिन हमें तो वापस जाना ही पड़ेगा, आपको शूती से शादी जो करनी है तब आनुज एकदम मायूस होके चुप हो जाता है वहाँ अनुपमा के फाई अनुपमा को रसगुला खिलाता है और बोलता है कि स्पाइसान चटनी के चोर के पकड़ने के खुशी में है ये रसगुला अनुपमा बोलती है कि सच सामने आया है तो अब रेस्टोरन भी खुल जाएगे इशानी बहुत खासता है ये देख के बापुजी उसको कफसिरब पिलाता है इशानी और जोर से खासने लगती है और खास-खास के बेहोश हो जाती है पूरे शाह परिवार इशानी को लेके हॉस्पिटल चला जाता है वहाँ अनपमा को नीद नहीं आती है तब ही काविया फोन करके अनपमा को बोलती है कि इशानी के तबियत खराब है अनपमा भी हॉस्पिटल पहुंच जाती है अनपमा पाकी को पूछती है कि कौन सी दवाई पिलाई तुमने इशानी को तब पाकी बोलती है कि बापु जी ने गलत दवाई पिलाई इशानी को पाकी बोलती है कि अगर इशानी को कुछ भी होगा तो उसकी जिम्मदारी सिर्क बापु जी का होगा तब ही डॉक्टर बाहर आके बोलती है कि सही वक्त पे आप बच्चे को हॉस्पिटल लेके आया इसलिए बच्चे की जान बच्की वहाँ ये श्दीब अपनी बीजी को बोलता है कि अब लग रहा है कि जिन्दगी फिर से शुरू कर सकता है जिन्दगी के बुरे टाइन पे हमेशा हमें शांत रहनी चाहिए गुसे में इनसान गलग चीज बोलता है गलग चीज करता है इसलिए शांत रहना चाहिए ये श्दीब बीजी को बोलता है कि जल से जल वापस जाके फिर से अनुपमा के साथ स्पाइसान चड़नी खड़ा करना है क्या अनुपमा और ये श्दीब मिलके फिर से स्पाइसान चड़नी ओपन कर पाएंगे क्या इशानी खत्रे से बाहरा पाएगी जाननी के लिए हमारी चैनल के साथ इसी तरह जुड़े रहिए थैन्यवाद